दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Keki N Daruwalla की एक poem the unrest of desire. मैंने चैनल पर अब तक एक भी बार Keki N Daruwalla की एक भी पोएम को डिस्कस नहीं किया है, ये पहली पोएम है। दोस्तों, ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड पोएम है, ये समझने में थोड़ी सी टफ है, तो मैं इसको ढंग से समझाने की कोशिश करूंगा, जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं ये अनरेस्ट ऑफ डिजायर क्या होता है, टाइटल का मतलब आपको समझाने की कोशिश करता हूं। हर इंसान के अंदर एक डीप डिजायर होती है, यानी कि एक ऐसी इच्छा जिसे वो पूरा तो करना चाहता है लेकिन पूरा कर नहीं पाता। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं उस डीप डिजायर को दबाने की कोशिश करते हैं, सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। लेकिन दोस्तों, यहां पर Keki N Daruwalla कहते हैं कि आप अपने डीप डिजायर को कितना भी सप्रेस करने की कोशिश कर लो, वो आपकी आंखों के जरिए आपको दिखता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Keki N Daruwalla की एक कमाल की पोएम डिस्कस करेंगे, दी अनरेस्ट ऑफ डिजायर। ये पोएम भले ही बहुत छोटी सी पोएम है लेकिन बड़ी कमाल की पोएम है। लैंग्वेज थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा समझने में प्रॉब्लम होगी, लेकिन इस पोएम में क्या बातें की गई है। दरअसल इस पोएम में बताया गया है कि इंसान की जो इच्छा होती है ना, वो कभी दबती नहीं है। यानी अनरेस्ट ऑफ डिज़ायर का मतलब है अगर इंसान के मन में कोई इच्छा है किसी चीज़ को लेने की, किसी चीज़ को पाने की, तो वो इच्छा दबती नहीं है। अगर वो दबाने की कोशिश करे तो वो इच्छा दबेगी नहीं, उसकी आंखों के ज़रिए वो दिखेगी। पोएम की पहली लाइन में Keki N Daruwalla बोलते हैं, the unrest of desire is lit up with eyes. Lit up का मतलब झलकती है या दिख जाती है आंखों के अंदर। आपके जो डीप डिज़ायर्स होते हैं वो आंखों के अंदर झलकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप सोच लो आपने एक नया फ़ोन लेना है, लेकिन आप दुनिया को तो बोल रहे हो मुझे नहीं लेना है, अंदर से आपकी बहुत डीप इच्छा है कि मुझे लेना है। तो वो जो डिज़ायर है ना लेने का, वो भले ही आप दबा लो, लेकिन आपकी आंखों के ज़रिए वो झलकेगा कि वाकई आपको लेना है। Whatever the mask you slap upon your face, आप अपने फेस पर कैसा भी मास्क लगा लो झूठा, लेकिन जो आपका डिज़ायर है वो दिखेगा। However you tear at the soft throat of life and prove the salt blood with your insistent tongue. इन लाइनों का मतलब यह है, चाहे आपके पास लाइफ में आंसू हैं या फिर चाहे आपके पास में लाइफ में सॉल्ट ब्लड है, चाहे आपकी बॉडी में कुछ भी है, जो कुछ भी है, लेकिन आपके अंदर जो डीप डिज़ायर्स है ना, अनरेस्ट ऑफ डिज़ायर, वो आप अपनी आंखों के ज़रिए देख सकते हो। इस लाइन में बोलते हैं the unrest of desire is revealed by eyes. However you bury the shadow in the heart under slabs of concrete and a coil of bone.
However you wall the cave impulse at the mouth. अब इन तीन लाइनों का मतलब ये है कि आप चाहो ना तो इस चीज़ की शेडो अपने दिल में दबा लो, चाहे तो वहाँ पर दीवार खड़ी कर लो, चाहे तो मुंह में केव्स बना लो, मुंह को बंद कर दो, लेकिन फिर भी it will hammer at the sides and break free. लेकिन फिर भी ये निकल कर बाहर आ ही जाती है। आपके अनरेस्ट ऑफ डिज़ायर्स है ना, वो निकल कर बाहर आ ही जाते हैं, आप कितना भी दबाने की कोशिश कर लो। However you bury the shadow in the heart, चाहे आप इसकी शेडो को अपने दिल में दबाने की कोशिश कर लो, लेकिन ये निकल कर बाहर आ ही जाएगी आपकी आंखों के ज़रिए। You may etch the shadow. दोस्तों ये एच वर्ड जो है इसका मतलब ये है, जब हम किसी चीज़ पर मेटल या ग्लास की कोटिंग करके उसको छुपाने की कोशिश करते हैं ना, तो एच बोला जाता है उसको। You may etch the shadow, तुम शेडो को छुपाने की कोशिश कर लो on the cavern wall. Cavern मतलब केव्स, यानी कि गुफाओं की वॉल पे इन शेडोज को छुपाने की कोशिश कर लो। And turn the drives into aborigine art. दोस्तों ये एबोरिजिन का मतलब होता है एक आदिवासी जाति होती है, उसके आर्ट की बात की जा रही है कि उसके अंदर छुपाने की कोशिश कर लो। बाइसन एंड स्टैग लोपिंग। दोस्तों ये बाइसन एक टाइप का जानवर होता है, कुछ इस टाइप का, और स्टैग होता है हिरण। इन दोनों के भागने की बात की जा रही है इन चारकोल लाइंस। पता नहीं कैसी इमेजिनेशन कहाँ पर यूज़ की है, इसलिए थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है ये पोएम। तो बाइसन और स्टैग की बात की जा रही है जो भागते हैं। You can not erase the burn, तुम जले हुए को मिटा नहीं सकते। It will char your dreams. Char का मतलब होता है आधा जला हुआ, अध जला हुआ। तो ये आधा जला हुआ तुम्हारे ड्रीम्स में आएगा, इसे तुम मिटा नहीं सकते। However you bury the shadow in the heart, चाहे तुम शेडो को दिल में दबाने की कोशिश करो। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हद तक ये।